दोस्तों, क्या आपको पता है कि NSE हमें बताता है कि निफ्टी वन ईयर में कितना मूव करेगा, वन मंथ में कितना मूव करेगा, वन वीक में कितना मूव करेगा। इनफैक्ट हमें यह भी बताता है कि वन डे में कितना मूव करेगा। अब बहुत सारे लोगों को इस बातों पे यकीन नहीं होगा, लेकिन वाकई हमें NSE ये बताता है। अब ये कहाँ से बताता है, कैसे बताता है, ये सब कुछ जानने के लिए आपको इस वीडियो में लास्ट तक बने रहना होगा। और जो भी लोग नए ज्वाइन किए हैं, चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि इस तरह के वाइटल और क्रूशियल इन्फॉर्मेशन हम आपके लिए रेगुलर बेसिस पे लाते रहते हैं, जो कि आपको ट्रेडिंग में हेल्प करेगा। Hello, this is Prashant from Equity2Commodity, let's start. तो यहाँ पे हम निफ्टी के चार्ट पे आ गए, देख सकते हैं ये आपका निफ्टी का चार्ट है और निफ्टी जो अभी मूव कर रहा है वो 17,700 के लेवल करीब मूव कर रहा है, 17,780 के आसपास मूव कर रहा है। और NSE हमें ये क्लियर इंफॉर्मेशन देता है कि एनुअल बेसिस पे निफ्टी आपका कितना अपसाइड और कितना डाउनसाइड मूव दिखाएगा। साथ ही साथ ये हमें मंथली बेसिस पे बताता है कि आपका फरवरी के मंथ में निफ्टी कितना अपसाइड और डाउनसाइड मूव दिखाएगा। वीकली बेसिस पे यानी इस वीक में कितना अपसाइड और डाउनसाइड मूव दिखाएगा वो भी हमें बताता है। साथ ही साथ आज के दिन यानी डेली ये कितना आपका अपसाइड और डाउनसाइड मूव दिखाएगा वो भी हमें NSE क्लियर कट बताता है। अब ये NSE कहाँ से बताता है, कैसे बताता है, वही चीज़ हम इस वीडियो में आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं। इसके लिए आपको इस वीडियो में लास्ट तक बने रहना पड़ेगा। लेकिन जैसा कि मैं बताया था, NSE आपको डायरेक्ट नहीं बताता, इनडायरेक्ट डेटा और इन्फॉर्मेशन के जरिए आपको ये इन्फॉर्मेशन आपके साथ शेयर करता है। और अगर आप थोड़ा सा रिसर्च करेंगे तो ये सारा कुछ फाइंड कर सकते हैं। तो ये सारा कुछ हम कैसे फाइंड कर सकते हैं, कौन से डेटा की मदद से, तो इसके लिए हमें जाना पड़ेगा कहाँ पे, इंडिया विक्स पे। तो इंडिया विक्स, आपने इसका नाम जरूर सुना होगा। तो इंडिया विक्स के जरिए हम यहाँ पे जो आपको बताया था वो सारा कुछ फाइंड कर सकते हैं कि एनुअल बेसिस पे निफ्टी आपका कितना मूव करेगा अपसाइड और डाउनसाइड। यहाँ पे सिर्फ हम परसेंटेज के ऊपर बात नहीं करेंगे, मैं आपको एग्जैक्ट पॉइंट बताऊंगा कि एनुअल बेसिस पे कितने पॉइंट का ये मूवमेंट दिखा सकता है, मंथली बेसिस पे कितना, वीकली बेसिस पे कितना और डेली बेसिस पे कितने पॉइंट का मूवमेंट दिखा सकता है। ये सारा कुछ मैं आपको बताऊंगा और ये सारा कुछ आप खुद से एक मिनट के अंदर फाइंड कर सकते हैं। लेकिन उसके लिए वीडियो स्किप नहीं करना होगा, क्योंकि यहाँ पे बहुत सारे कैलकुलेशंस वाले पार्ट हैं और कैलकुलेशंस वाले पार्ट को मैं आपको सिंपल तरीके से बताऊंगा, इसलिए वीडियो स्किप करेंगे तो बहुत सारा इन्फॉर्मेशन आप मिस कर देंगे। तो वीडियो में आप लास्ट तक बने रहिए।
तो हमने क्या बताया था, एनुअल बेसिस पे, चाहे आप यहाँ पे मंथली बेसिस पे बात कर लो या फिर वीकली बेसिस पे बात कर लो या फिर डेली बेसिस पे ही क्यों ना बात कर लो, सारा का सारा इंफॉर्मेशन हमें मिलेगा। लेकिन उससे पहले इंडिया विक्स हमें क्या इंफॉर्मेशन देता है, जिन लोगों को इंडिया विक्स के बारे में आइडिया नहीं है उनको यहाँ पे थोड़ा सा मैं ओवरव्यू दे दूँ कि इंडिया विक्स हमें क्या बताता है। इंडिया विक्स हमें मार्केट के वॉलेटिलिटी को बताता है based on Nifty index option data. Nifty index का जो ऑप्शन डेटा होता है उसके बेसिस पे ये हमें बताता है कि मार्केट में कितना वॉलेटिलिटी आएगा। अब आपके मन में एक और क्वेश्चन रेज हो रहा होगा, क्या इसके बेसिस पे हम ये भी पता कर सकते हैं कि स्टॉक्स में कितना वॉलेटिलिटी आएगा या फिर दूसरे इंडेक्स में कितना वॉलेटिलिटी आएगा? उसका क्लियर कट आंसर है नो। इसके जरिए सिर्फ और सिर्फ हम निफ्टी के वॉलेटिलिटी के बारे में आइडिया ले सकते हैं कि निफ्टी में कितना वॉलेटिलिटी आएगा एनुअल बेसिस पे, मंथली बेसिस पे, वीकली बेसिस पे और डेली बेसिस पे, उसका इंफॉर्मेशन हमें देता है और इसका इस्तेमाल हम ऑप्शंस ट्रेडिंग में कर सकते हैं। और इससे हमें क्या फ़ायदा होगा? इससे हमें एक फ़ायदा होगा कि हम हमेशा एटीएम पे बाई करते हैं और हम ये डिसाइड कर सकते हैं कि एटीएम पे जो हम ऑप्शंस को बाइंग कर रहे हैं वो कितना आईटीएम आ सकता है, कितना डीप आईटीएम आ सकता है, ये इन्फॉर्मेशन मिलेगा और वो हमें कितना प्रॉफिट दे सकता है वो भी हमें कैलकुलेशंस में आसानी होगी। तो हमें यहाँ पे बहुत सारे इन्फॉर्मेशन मिल सकते हैं। तो चलिए हम कैसे फाइंड करेंगे इंडिया विक्स के जरिए कि मार्केट में कितना मोमेंटम आएगा, वो हमें देखने की ज़रूरत है। तो उसके लिए सबसे पहले हम यहाँ पे कैलकुलेशंस पे आते हैं। उससे पहले हम यहाँ पे कुछ एजम्पशंस करेंगे। जैसे अभी इंडिया विक्स आपका अभी है 13.67 के करीब और निफ्टी का अगर हम करंट वैल्यू ले लें राउंड फिगर में तो हम यहाँ पे 17,800 करीब लेते हैं। अब इंडिया विक्स का मतलब क्या है? 13.67 इसका मतलब क्या है? इसका मतलब यह है कि इंडिया विक्स एनुअली बेसिस पे 13.67% का मोमेंटम दिखा सकता है प्लस माइनस, यानी यहाँ से 13.67% का अपसाइड मूव या नहीं तो 13.67% का डाउनसाइड मूव दिखा सकता है पूरे एक साल में, वन ईयर में। और ये आपका प्रो डेटा बेसिस पे होता है, यानी आज से लेके नेक्स्ट वन ईयर तक, नेक्स्ट 365 डेज तक ये आपका इतना परसेंट का अपसाइड और डाउनसाइड मूव दिखा सकता है। ये हमें विक्स बताता है। फॉर एग्जांपल अगर हम यहाँ पे विक्स 15% पे आ जाता है, that means to next one year में निफ्टी आपका 15% का पॉजिटिव मूव, 15% का निगेटिव मूव दिखा देता है। अब परसेंटेज वाइज तो आपको इन्फॉर्मेशन होगा ही, बहुत सारे लोगों ने बताया होगा, लेकिन कितने पॉइंट का अपसाइड और डाउनसाइड मूव एनुअल बेसिस पे दिखाएगा वो भी आप कैलकुलेट कर सकते हैं। लेकिन मंथली बेसिस पे, वीकली बेसिस पे, डेली बेसिस पे ये कैलकुलेट करना आसान काम नहीं है और ये सारा कुछ हम कर सकते हैं। और हम यहाँ पे NSE का नाम आपके सामने बार-बार क्यों ले रहे थे? क्योंकि NSE ही अपना एक कैलकुलेशंस करके इंडिया विक्स के डेटा को रिलीज करता है और NSE इंडिया विक्स के डेटा के जरिए हमें बताता है कि निफ्टी एनुअली कितना मूव कर सकता है और उसके बाद हम आसानी से मंथली और वीकली और डेली कैलकुलेट कर सकते हैं। कैसे, तो चलिए उस कैलकुलेशंस वाले पार्ट को हम डिटेल से समझते हैं। अब यहाँ पे हम इसके कैलकुलेशंस वाले पार्ट को समझते हैं। तो उससे पहले हम यहाँ पे कुछ एजम्पशंस ले रहे हैं कि हम यहाँ पे इंडिया विक्स को मान रहे हैं 15 के करीब। 15 इसका एक आइडियल लेवल होता है, यहाँ पे हम 15 के करीब मान रहे हैं। और उसके बाद एक आप आइडियल फिगर लेके फिर आप कैलकुलेशंस आराम से कर सकते हैं, चाहे 14% पे हो या फिर 16 पे हो या फिर 19 पे हो या फिर 20 पे हो। यहाँ पे हम 15 पे ले रहे हैं और निफ्टी का यहाँ पे जो हम जो करंट प्राइस ले रहे हैं वो ले रहे हैं 17,800। अब इंडिया विक्स 15% पे, इसका मतलब क्या है? इसका मतलब यह है कि एनुअल बेसिस पे, यानी नेक्स्ट 12 मंथ्स में, एनुअल बेसिस मतलब हो जाता है कि नेक्स्ट 12 मंथ्स में निफ्टी आपका 17,800 के लेवल से 15% का अपसाइड मूव दिखा सकता है और 15% का डाउनसाइड मूव दिखा सकता है। ये मैं नहीं बता रहा हूं, ये बता रहा कौन? NSE बता रहा है। किसके जरिए? विक्स के जरिए NSE हमें ये इंफॉर्मेशन दे रहा है। तो यहाँ पे मेरा कुछ भी कहना नहीं है, सारा का सारा NSE का कहना है, विक्स के जरिए ये सारा इंफॉर्मेशन हमें दे रहा है। लेकिन हमें यहाँ पे क्या चाहिए? ये डेटा हमें नहीं चाहिए, ये डेटा हमें पॉइंट में चाहिए। और उसके बाद हमें क्या चाहिए? वीकली बेसिस पे, मंथली बेसिस पे और चाहिए डेली बेसिस पे। तो सबसे पहले हमें पॉइंट में चाहिए, तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, 17,800 का 15% कैलकुलेट करेंगे कि 17,800 का 15% कितना पॉइंट होगा, वो हमें कैलकुलेट करने की ज़रूरत है। और ये कैलकुलेशंस कैलकुलेटर के जरिए आप आसानी से कर सकते हैं। और इस कैलकुलेशंस वाले पार्ट में कुछ कॉम्प्लिकेशंस भी आएंगे, लेकिन वो कॉम्प्लिकेशंस मैं आपको स्किप कर दूंगा। बहुत सारे लोग इस चीज़ को एक्सप्लेन किए होंगे, लेकिन वो कॉम्प्लिकेशंस वाला पार्ट हम स्किप करके आसानी से एक मिनट के अंदर ये सारा कैलकुलेशंस आप कर सकते हैं। लेकिन इसके लिए वीडियो में लास्ट तक बने रहना पड़ेगा। और वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक करके हमें इनकरेज कीजिए, क्योंकि ये सारा कुछ करने में मेहनत लगता है और आप लाइक करेंगे तो इससे हमें इनकरेजमेंट मिलता है। तो सबसे पहले हमें पहला स्टेप क्या करना है, 17,800 का 15% क्या होगा वो हमें फाइंड करना है। तो इसका जो 15% आएगा आपका 2670 के करीब आएगा। आप 15% कैलकुलेट कर सकते हैं। अब इसका मतलब ये है कि निफ्टी आपका पूरे साल में 2670 यानी 2670 पॉइंट का अपसाइड मूव और डाउन साइड मूव यहाँ पे दिखा सकता है। यानी एनुअल बेसिस पे कितना मूवमेंट आएगा वो मैं आपको बताता हूँ। 17,800 प्लस 2670 और इसको अगर हम ऐड कर दें तो ये कितना होगा, हमने पहले से कैलकुलेशंस करके रखा है, आपका आएगा 20,470। और सेम अमाउंट सेम टाइम में आप अपने कैलकुलेटर के जरिए भी कर सकते हैं, 17,800 माइनस 2670, तो ये जो लेवल आएगा आपका आएगा 15,130 के करीब। ये नहीं 2023 में अकॉर्डिंग टू NSE, जो कि हमें विक्स के जरिए इंफॉर्मेशन दे रहा, ये इंफॉर्मेशन किसके जरिए आ रहा, मैं बार बार बता रहा हूँ, इसमें मेरा कुछ भी नहीं रोल है। NSE ये बता रहा आपका इंडिया विक्स के जरिए कि एक साल में निफ्टी आपका 20,470 के लेवल पे जाएगा, हाईएस्ट नीचे आपका 15,130 के लेवल पे आएगा। आपने बहुत सारे जगहों पे टीवी पे आपने सुना होगा कि जिनका व्यू बुलिश है निफ्टी को लेके, वो क्या बोल रहे हैं कि निफ्टी एक साल में कहाँ तक जा सकता है, 20,500 का लेवल। अब 20,500 का लेवल आया कहाँ से, यहाँ से आया। तो ये काम आप, आप भी कर सकते हैं। आपसे भी कोई पूछेगा कि निफ्टी का वन ईयर का व्यू क्या होगा, तो आप भी क्या बता सकते हैं कि ये भी होगा। तो डेटा कहाँ से आता है, जो सारे लोग आपको बताते हैं कि निफ्टी का पॉजिटिव व्यू रहेगा तो कहाँ तक जा सकता है, तो ये डेटा कहाँ से आया, अब आपको क्लैरिटी के साथ समझ में आ गया होगा। अब वहीं जिनका बियरिश व्यू होता है, मार्केट जब 17,000 पे आया था तो आपने बहुत सारे एक्सपर्ट के जरिए सुना होगा कि मार्केट यहाँ से 15,000 के लेवल पे जा सकता है। 15,000 का डेटा कहाँ से आया, हवा से उठ के डेटा तो आता नहीं है, आया कहाँ से, आपका यहाँ से 15,000 का डेटा आया। तो आप, आप कुछ रिलेट कर रहे होंगे कि लोग जो लेवल्स लाते हैं ईयरली बेसिस पे वो कहाँ से लाते हैं। तो ईयरली बेसिस पे हमें ये तो समझ में आ गया और ये कैलकुलेट करना भी आसान है, लेकिन मंथली बेसिस पे और वीकली और डेली बेसिस पे इनफैक्ट वो थोड़ा सा मुश्किल है। तो उसके लिए हमें थोड़ा सा और ध्यान से समझने की ज़रूरत होगी। वीडियो बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है और यहाँ पे कैलकुलेशंस वाला पार्ट होता है, कैलकुलेशंस को सिंपल करने के लिए थोड़ा सा मेहनत लगा है, इसलिए प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। तो अब हमें यहाँ पे थोड़ा सा मैथ्स पे आना पड़ेगा। तो यहाँ पे जो आपका विक्स रहता है वो आपका एनुअल बेसिस पे रहता है, तो हमें यहाँ पे मंथली बेसिस पे काम करना है। तो वन ईयर में कितने मंथ्स होते हैं आपके, होते हैं ट्वेल्व मंथ्स। तो हमें मंथली बेसिस पे अगर मूव फाइंड करना है तो क्या करना होगा, रूट ट्वेल्व करना होगा। और रूट ट्वेल्व का वैल्यू कितना आएगा, थ्री पॉइंट फाइव। ये वैल्यू आपको याद रखना, ये वैल्यू फिक्स रहेगा, आपको हमेशा ये वैल्यू कैलकुलेट नहीं करना होगा, मैं आपको समझाने के लिए बता रहा हूँ। तो मंथली बेसिस पे अगर हमें कैलकुलेशंस करना है तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले आपको जो ईयरली बेसिस पे कितना पॉइंट का मूव आएगा ये चीज़ आपको ध्यान रखना है, यानी 2670 हमेशा हमें याद रखना पड़ेगा, इन जितना परसेंट का मूवमेंट है वो वाला पॉइंट। तो अगर हमें मंथली बेसिस पे करना है तो 2670 डिवाइडेड बाय क्या कर देंगे हम, 3.5 कर देंगे। तो जो ये डेटा आएगा वो हमारा क्या होगा, मंथली बेसिस पे उतना पॉइंट का मूवमेंट करेगा। तो ये डेटा आएगा आपका 762 के करीब। यानी अगर हम मंथली बेसिस पे बात करें तो 762 पॉइंट का अपसाइड और डाउन साइड मूव दिखा सकता है। और कितना मूवमेंट होगा उसके लिए थोड़ा सा हम इसको अब ऊपर कर देते हैं। और हमारा करंट मार्केट प्राइस क्या है, 17,800 प्लस 762, 17,800 माइनस 762। और अगर हम यहाँ पे प्लस कर दें 17,800 प्लस 762, ये सारा काम अगर आप कैलकुलेटर्स करेंगे तो विद इन मिनट हो जाएगा। तो यहाँ पे आएगा आपका 18,562 और अगर हम माइनस कर दें तो ये वाला पार्ट आएगा हमारा 17,038 के करीब। यानी इस पूरे फरवरी मंथ में अगर हम बात करें तो निफ्टी आपका हाईएस्ट 18,562 पे जा सकता है और लोएस्ट आपका 17,038 पे आ सकता है। किसके द्वारा? NSE, जो कि हमें विक्स के द्वारा ये सारा इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करता है कि मंथली बेसिस पे इतना मूव हमें दिखा सकता है। यहाँ पे हमने तो मंथली बेसिस पे कैलकुलेट कर लिया कि मंथली बेसिस पे क्या रेंज रहेगा। इसी तरीके से हम वीकली बेसिस पे भी कैलकुलेट कर सकते हैं। कैसे कैलकुलेट कर सकते हैं? तो हमारा जो विक्स रहता है वो ईयरली बेसिस पे रहता है, एनुअली बेसिस पे रहता है। तो वन ईयर में कितने वीक होते हैं? टोटल आपके होते हैं 52 वीक्स। तो अब हमें फैक्टर निकालना होगा तो क्या करना होगा, रूट 52 करना होगा। रूट 52 का वैल्यू आएगा आपका 7.2 के आसपास। यहाँ पे हमने राउंड फिगर लिया है। तो अब अगर हमें कैलकुलेट करना है तो क्या करेंगे, सबसे पहले 2670 वाले वैल्यू को याद रखना है। तो यहाँ पे हम करेंगे 2670 डिवाइडेड बाय 7.2 और यहाँ पे अगर हम करते हैं तो हमारा क्या वैल्यू आता है, हमारा वैल्यू आएगा आपका 370 के करीब। यानी 370 पॉइंट पॉजिटिव और निगेटिव का मूव दिखा सकता ऑन ए वीकली बेसिस। और अगर आप सारा डेटा को आप रियलिस्टिक से भी कंपेयर कर सकते हैं कि वीकली बेसिस पे इतना पॉइंट का मूवमेंट आ सकता है इस विक्स पे, अगर 15 के आसपास का विक्स रहता है तो। विक्स अगर यहाँ से आपका 18, 19 या फिर और नीचे जाता है तो आप विद इन मिनट ये सारा कैलकुलेशंस कर सकते हैं। अब यहाँ पे कितना मूवमेंट दिखाएगा, रेंज क्या रहेगा, 17,800 हमारा सीएमपी है, 17,800 प्लस 370 दैट मीन्स तो यहाँ पे जो वैल्यू आएगा आपका ये आएगा 18,170 का वैल्यू आएगा। और 17,800 माइनस 370 अगर हम करते हैं तो ये हमारा वैल्यू आएगा 17,429 का। तो ये हमारा इसके आसपास का वैल्यू आपका आता हुआ दिखेगा, थोड़ा बहुत 5-10 पॉइंट ऊपर नीचे आपका हो जाएगा। तो यानी वीकली बेसिस पे इस रेंज के बीच में हमारा निफ्टी मूव करेगा। यानी इस वीक की अगर हम बात करें तो निफ्टी का हाईएस्ट रहेगा सेवन एटीन थाउजेंड वन सेवेंटी और नीचे में रहेगा लोएस्ट रहेगा 17,429। और अगर आप मोस्ट प्रोबेबली बात करेंगे तो इसी रेंज के बीच में मूव करता हुआ हमें देखने को मिल रहा निफ्टी भी। अब हमारा डेली बेसिस पे मोस्ट इंपॉर्टेंट जो सबसे बड़ा क्वेश्चन है कि डेली बेसिस पे कितना पॉइंट का मूवमेंट दिखाएगा।
इस पे आऊँगा मैं, लेकिन उससे पहले हमें क्या करना होगा, हमें एक इन्फॉर्मेशन आपके साथ शेयर करना है। तो यहाँ मैं आपको बताना चाहूँगा कि अगर आपको स्टॉक मार्केट में इंफॉर्मेशन चाहिए फ्रॉम बेसिक टू एडवांस, तो उसके लिए हमने कोर्स डिजाइन किया। उसके लिए आपको हमारा मोबाइल ऐप Equity2Commodity को डाउनलोड करना होगा प्ले स्टोर से, नहीं तो उसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। और कोर्स को हमने इस तरीके से डिजाइन किया है कि आप वहाँ पे देख के एज ए इंडिपेंडेंट ट्रेडर काम कर सकते हैं, खुद से अपना ट्रेडिंग डिसीजंस ले सकते हैं और स्टॉक मार्केट में आप पार्ट टाइम कैरियर भी बना सकते हैं। और अगर आपको कोई स्पेसिफिक सीखना, फ्यूचर ऑप्शंस के बारे में इंफॉर्मेशन लेना है, तो फ्यूचर ऑप्शंस के बारे में भी बेसिक से लेकर एडवांस लेवल तक सारा कुछ बता दिया जाएगा। चार्ट पैटर्न सीखना, कैंडलस्टिक पैटर्न सीखना, टेक्निकल एनालिसिस, फंडामेंटल एनालिसिस, सबका आपका अलग-अलग स्पेसिफिक टॉपिक के ऊपर भी हमारा कोर्स मिलेगा। सबका अलग-अलग प्राइसेस है। तो एक बार आप हमारा मोबाइल ऐप डाउनलोड करके जरूर विजिट कीजिए, जो भी पसंद आता है आप उसके लिए इनरोल कर सकते हो और यहाँ पे आपको डेफिनेटली बहुत कुछ सीखने को मिलेगा और आप यहाँ पे पार्ट टाइम अपना कैरियर भी बना सकते हैं। तो चलिए वापस से हम टॉपिक पे आते हैं। तो यहाँ पे अब हम वापस देखते हैं कि डेली कितना मूवमेंट दिखाएगा, वो हमें यहाँ पे समझने की ज़रूरत है। तो बहुत सारे लोग जो मैथ्स में थोड़े से स्ट्रांग होंगे वो यहाँ पे कैलकुलेशंस कर भी लिए होंगे, और अगर आप मैथ्स में थोड़े से कमज़ोर हैं तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं, मैं आपको शॉर्ट ट्रिक्स भी बताने जा रहा हूँ कि विद इन वन मिनट के जरिए आप ये सारा काम कर सकते हैं। इतना कोई कॉम्प्लिकेशंस नहीं, बस आपको ये समझाने के लिए मैं बता रहा हूँ। तो हमारा जो विक्स रहता है ईयरली बेसिस पे रहता है, तो वन ईयर में कितने डेज होते हैं आपके? होते हैं 365 डेज। अब यहाँ पे हमें क्या करना होगा, फैक्टर निकालने के लिए हमें करना होगा root three sixty five, root three sixty five अगर हम करते हैं तो वैल्यू आएगा 19.1। तो हमारा जो ये वाला लेवल है ये हमें हमेशा ध्यान रखने की ज़रूरत है, एक बार कैलकुलेट करना है। तो अब हमें करना क्या है, लेवल से आपका 2670, तो क्या होगा 2670 डिवाइडेड बाय 19.1, तो ये आपका कितना वैल्यू आएगा, ये आपका आएगा 140 पॉइंट के करीब। 140 से 150 कुछ भी आप यहाँ पे रख सकते हैं, 140 पॉइंट के करीब आएगा। अब डेली बेसिस पे कितना मूवमेंट करेगा, प्राइस हमारा है 17,800 पे, तो 17,800 प्लस 140, यहाँ पे जो वैल्यू आएगा आपका 17,940 के करीब आएगा। और वही अगर हम 17,800 में से माइनस वन फोर्टी कर देते हैं तो इसका जो हमारा वैल्यू आएगा वो आएगा हमारा 17,660 करीब। यानी आज का जो मूव रहने वाला है वो 17,940 से लेके 17,660 के बीच में ही रहने वाला है। और मोस्ट प्रोबेबली अगर हम आज के चार्ट को देखें तो इसी के बीच में मूव करता हुआ देखने को मिल रहा है। हम आपको चार्ट पे ले जाके दिखा भी देंगे। तो देखिए किस तरीके से हमने आसानी से क्या किया है, हमने एनुअली बेसिस पे लेके डेली बेसिस पे हमने कैलकुलेशंस कर लिया। अब थोड़ा सा आपको कॉम्प्लिकेशंस लग रहा होगा, अब मैं आपको इसको सिंपल तरीके से बताता हूँ। इसको मैं थो-, थोड़ा सा छोटा कर देता हूँ जिससे आपको सारा कैलकुलेशंस एक ही में समझ में आ जाए। अब बहुत ज़्यादा छोटा हो जाएगा तो समझ में नहीं आएगा। अब मैं आपको इसको मैं क्लियर कर देता हूँ।
अब मैं आपको ये सारा कुछ एक बार में सारा कुछ बता देता हूँ। बस यहाँ पे हमें ज़्यादा कुछ ध्यान नहीं देना है, एक चीज़ ध्यान रखना है कि मार्केट अभी हमारा है कहाँ पे, 17,800 पे है और विक्स को हमने यहाँ पे 15% पे लिया। विक्स अगर 15% पे है तो इसका 15% कितना होगा, 2670। बस हमें ये ध्यान रखने की ज़रूरत है। उसके बाद हमें यहाँ पे क्या कैलकुलेट करना है, अगर हमें यहाँ पे मंथली बेसिस पे कैलकुलेट करना है तो मंथली बेसिस पे हमें क्या करना है, इसको डिवाइड करना 3.5 से, वीकली बेसिस पे कैलकुलेट करना है। अब आपको कॉन्सेप्ट और सिंपल तरीके से समझ में आएगा। हमें यहाँ पे डिवाइड करना 7.2 से। डेली बेसिस पे अगर हमें फाइंड करना है मूवमेंट तो हमें इसी को डिवाइड करना होगा 19.1 से, और ये सब आपका फिक्स रहेगा। सिर्फ आपको क्या करना है, विक्स फाइंड करना, विक्स का हमारा परसेंटेज क्या है, सीएमपी का कितना परसेंट होगा। फॉर एग्जांपल मार्केट आपका 18,000 पे चला गया, विक्स आपका 18%, तो 18,000 का 18% क्या होगा वो आपको कैलकुलेट करने की ज़रूरत है। वो कैलकुलेट करने के बाद ये आपका विद इन 1 मिनट होगा अगर आपके पास मोबाइल है तो। यहाँ पे अगर आपको मंथली फाइंड करना है तो डिवाइड करना होगा 3.5 से, मंथली कितना पॉइंट का मूवमेंट देगा। और अगर आपको वीकली फाइंड करना है तो वीकली कितना पॉइंट का मूवमेंट देगा, तो इसको आपको डिवाइड करना होगा 7.2 से। और डेली कितना मूव देगा इसको आपको डिवाइड करना होगा सिर्फ 19.1 से। तो ऐसे ही आप कैलकुलेट कर सकते हैं, क्योंकि इसमें कुछ चेंज होगा नहीं, क्योंकि 1 ईयर में हमारा 12 मंथ ही होगा, कभी 13 या 15 मंथ तो होने वाला है नहीं, तो इसलिए ये कुछ चेंजेस होगा नहीं। 1 ईयर में आपका 52 वीक ही होगा ऑन एन एवरेज, ये आपका 60 या फिर कभी 40 वीक तो होने वाला है नहीं, तो ये आपका डेटा फिक्स रहेगा। और आपका 1 ईयर में 365 ही डेज ही होगा, लीप ईयर में थोड़ा बहुत चेंजेज हो जाता तो एक दिन से कोई ज़्यादा फर्क नहीं पड़ेगा। तो डेली बेसिस पे भी हमारा ये डेटा फिक्स रहेगा। ये नहीं, यहाँ पे जो डेटा बताया ये डेटा आपको कहीं नोट करके रख लेना, ये तीनों डेटा आपका फिक्स रहेगा। बस अब सिंपल तरीके से, बहुत सारे लोग यहाँ पे फैक्टर निकालते हैं, फैक्टर के बाद आपको परसेंटाइल निकालते हैं और उसके बाद फिर यहाँ पे पॉइंट पे आते हैं। मैं सीधे बता रहा हूँ, कुछ नहीं करना है आपको, विक्स कैलकुलेट करना, 18,000 पे 18,000 का 18% निकालिए, पॉइंट निकालिए। पॉइंट निकालने के बाद ये तीनों डेटा को डिवाइड करना है। अगर आपको डेली मूवमेंट चाहिए तो सीधे 19.1 से डिवाइड कर दो, वीकली चाहिए तो 7.2 से डिवाइड कर लो, मंथली चाहिए तो 3.5 से डिवाइड कर लो। इतना सिंपल तरीके से आपको कोई नहीं बताएगा। और ये सारा कुछ समझाने के बाद मैंने आपको बताया, डायरेक्ट बताते हैं तो आपको ये सारा हो सकता समझ में ना आए। तो उम्मीद करते हैं ये कॉन्सेप्ट अब आपको क्लियरिटी के साथ समझ में आ गया होगा। तो अब यहाँ पे हमने ये सारा कुछ फाइंड कर लिया, लेकिन क्या ये सफिशियंट है हमें सारा कुछ ट्रेडिंग पोजीशंस इनिशिएट करने के लिए? तो उसका आंसर है नहीं, ये सफिशियंट नहीं है। तो इसके बाद हमें और क्या-क्या चीज़ देखने की ज़रूरत होगी, क्योंकि हमें आइडिया तो मिल गया कि इस रेंज के बीच में मूवमेंट करेगा। और ये सारा इन्फॉर्मेशन हमें मिल रहा है एक रिप्यूटेड सोर्स से, NSE की तरफ से मिल रहा है इंडिया विक्स के जरिए। और इस रेंज के बाहर जाने के चांसेस बहुत कम रहते हैं, सिर्फ आपके 95% चांस रहेगा कि इसी रेंज के बीच में मूव करेगा। कोई मेजर न्यूज़ आ गया या कोई ऐसा इवेंट आ गया या फिर क्राइसिस आ गया या फिर कोविड जैसा आ गया तो फिर बाहर निकल जाएगा, अदरवाइज बाहर निकलने के चांसेस कम है डेली बेसिस पे भी और आपका, आ, वीकली और मंथली बेसिस पे भी, क्योंकि जैसे ही उस रेंज के बाहर निकलेगा विक्स भी आपका चेंज होगा और विक्स चेंज होगा तो ये सारा डेटा में कुछ ना कुछ अपडेट आएगा, उसके बाद आपको फ्रेश रेंज आपको मिलता हुआ दिख जाएगा। तो ये सिर्फ सफिशियंट नहीं है। और उसके अलावा मैंने आपको एक भी एक और बताया था कि अगर हम यहाँ पे एटीएम में बाइंग करते हैं, क्योंकि हमेशा मैं आपको ओटीएम के लिए बोलता नहीं हूँ, कभी भी ओटीएम जाना नहीं, एटीएम पे बाई करते हैं, तो हमारा जो एटीएम पे बाई किए वो कितना आईटीएम बनेगा, वो हमें कितना प्रॉफिट देगा, तो हमें वो भी कैलकुलेशंस यहाँ पे हम कर सकते हैं, लेकिन वो सब बात करेंगे हम डिटेल से नेक्स्ट वीडियो में। तो आपको ये वीडियो कैसा लगा है और इसके ऊपर फॉलो वीडियो चाहिए जिसके बेसिस पे आप ट्रेडिंग में रियली में आपको ये हेल्प करे, तो उसके लिए आपको हमें कमेंट करना होगा और वीडियो पसंद आया तो लाइक करना होगा, तो फिर हम आगे इसके बाद फॉलोअप वीडियो भी बनाएंगे जिससे आपको इस डेटा के बेसिस पे रियली ट्रेडिंग में हेल्प मिलेगा। सो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।